Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट।
बॉर्डर पर सख्ती, खरखोदा पुलिस ने किए चालान। कोरोना वायरस से बचाव के लिए Haryana सरकार की तरफ से प्रदेश की सीमाओं पर बीते दिनों एक बार फिर से सख्ती बढ़ाने के आदेश दिए गए थे, जिसके तहत खरखोदा क्षेत्र से सटी दिल्ली की सीमाओं पर भी पुलिस ने नाकाबंदी करते हुए सख्ती बढ़ा दी थी, बल्कि अवैध रूप से Haryana में प्रवेश करने वाले वाहन चालकों के पुलिस ने चालान भी किए। अतिरिक्त थाना प्रभारी संजय कुमार पुलिस टीम के साथ फिरोजपुर बांगर में लगाए गए नाके पर पहुंचे और Haryana दिल्ली के बीच बगैर मंजूरी के आवागमन करने वालों को रोका। इस दौरान जब पुलिस टीम को यह सूचना मिली कि अन्य रास्तों से भी लोग दोनों राज्यों के बीच आवागमन कर रहे हैं, तो ऐसे वाहन चालकों पर सख्ती बरतते हुए उनके चालान भी किए गए। इस दौरान कई वाहन चालक पुलिस कर्मी के साथ Haryana में प्रवेश करने को लेकर बहस भी करते हुए दिखाई दिए, लेकिन पुलिस की सख्ती के आगे उनकी एक न चली। पुलिस ने इस दौरान वाहन चालकों के लिए स्पष्ट कर दिया कि प्रशासन से ली गई मंजूरी के बाद ही उन्हें Haryana व दिल्ली के बीच आवाजाही करने दी जाएगी। अगर बगैर मूवमेंट पास के कोई आवाजाही करता है तो पुलिस ऐसे वाहन चालकों की चालान करेगी। अतिरिक्त थाना प्रभारी संजय कुमार ने इस दौरान 10 वाहन चालकों के चालान किए। उन्होंने कहा कि लोगों को भी अपनी जिम्मेदारी को समझना चाहिए। कोरोना वायरस से बचाव के लिए सरकार व प्रशासन प्रयासरत है। ऐसे में लोगों की लापरवाही न केवल उन पर बल्कि अन्यों पर भी भारी पड़ सकती है। इस दौरान सैदपुर चौकी प्रभारी चांद सिंह पुलिस बल के साथ Haryana दिल्ली सीमा पर लगाए गए नाके पर मौजूद रहे। 540 की कोविड रिपोर्ट आनी बाकी, 212 में से एक सौ उनचास हो गए ठीक, जा चुके हैं अपने घर। सोनीपत जिला उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने राहत जताई कि रविवार को सोनीपत में कोविड 19 कोरोना वायरस का कोई नया पॉजिटिव केस नहीं मिला है। उन्होंने आम जनमानस से अपील की है कि वे कोरोना वायरस की रोकथाम में पूर्ण सहयोग दें। जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग के निर्देशों की पूर्ण अनुपालना कर स्वयं को कोरोना से बचाए रखें। अभी 540 व्यक्तियों की रिपोर्ट की जांच प्रक्रिया जारी है। प्राप्त हुई रिपोर्टों में 212 व्यक्तियों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। शेष सात हजार पाँच सौ चौवन लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। साथ ही उन्होंने बताया कि कोविड अस्पताल BPS medical college Khanpur Kalan से सोनीपत के एक सौ उनचास कोरोना पॉजिटिव मरीजों को ठीक होने के बाद डिस्चार्ज कर घर भेज दिया गया है। उपायुक्त ने बताया कि पीडब्ल्यूडी विश्राम गृह राई में बनाए गए फैसिलिटी क्वारंटीन में 561 लोगों को रखा गया, जिनमें से चार सौ बावन लोगों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। यहां से 40 लोगों को आइसोलेशन वार्ड में स्थानांतरित किया गया है। उन्होंने कहा कि विभिन्न अस्पतालों के आइसोलेशन वार्डों में 230 मरीजों को रखा गया है। मोबाइल हेल्थ टीमों ने छियासठ लोगों के स्वास्थ्य की जांच की। सोनीपत जिला उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि रविवार को जिला स्वास्थ्य विभाग की मोबाइल हेल्थ टीमों ने तीन सौ छियासठ लोगों के स्वास्थ्य की जांच की। उन्होंने बताया कि इनमें दो सौ छियानवे व्यक्तियों में कोई बीमारी नहीं मिली, लेकिन अड़सठ लोग सामान्य बीमार मिले, जिन्हें मौके पर ही दवाई दे दी गई। जांच के दौरान कोविड 19 कोरोना वायरस के लक्षण किसी भी जांचे गए व्यक्तियों में नहीं मिले। उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे अपने स्वास्थ्य की जांच अवश्य कराएं।
हिंदी रक्षा सत्याग्रही स्वर्गीय धनपत की पुण्यतिथि मनाई। रोहना के धनपत दहिया ने लड़ी थी हिंदी रक्षा सत्याग्रह की लड़ाई। रोहना निवासी स्वर्गीय धनपत सिंह ने हिंदी रक्षा सत्याग्रह में अपना विशेष योगदान दिया और इस सत्याग्रह में जेल भी गए। ऐसी शख्सियत की पुण्यतिथि पर हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी यज्ञ किया गया और उनके बताए गए रास्ते व सच्चाई के लिए संघर्ष करने के लिए प्रेरित करने की प्रेरणा ली। यज्ञ के ब्रह्मा सोमवीर आर्य ने उनके जीवन के विषय में बताया कि वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में चले हिंदी सत्याग्रह आंदोलन में रोहतक जेल में 16 दिनों तक रखा गया। उसके बाद उनको तीन महीने की सजा न्यायालय द्वारा दी गई, जिसमें सजा के साथ साथ उस समय में तीन सौ रुपये जुर्माना भी किया। हिंदी सत्याग्रह आंदोलन से अलग गोरक्षा आंदोलन व सामाजिक गतिविधियों में बढ़ चढ़कर भाग लेते रहते थे। साधारण जीवन शैली से अपना जीवन व्यतीत किया। हम सबको उनके जीवन से प्रेरणा लेनी चाहिए व सच्चाई के मार्ग पर चलते हुए आगे बढ़ना चाहिए।
लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।